हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Target mppsc 2020 में। आज हम पढ़ रहे हैं निर्वाचन आयोग, जो कि MPPSC की प्री का यूनिट नंबर 10 और मेंस के सेकेंड पेपर में पूछा जाता है। ठीक है, टॉपिक है हमारा निर्वाचन आयोग। तो जानेंगे कि क्या होता है निर्वाचन आयोग, किस तरह से कार्य करता है और क्या प्रश्न इससे बन सकते हैं MPPSC में। मेंस और प्री दोनों को कवर करेंगे, क्यों? क्योंकि दोनों में पूछा जाने वाला टॉपिक है। ठीक है, मेंस में क्या क्वेश्चन बन सकते हैं? देखिए, इस बार जो मेंस का सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग यदि हम देखें तो मेंस में 10 शब्द, 50 शब्द और 200 शब्द, तीन प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे। ठीक है, तो सीधा सीधा प्रश्न यदि आपसे 10 शब्दों में पूछ लिया जाए कि निर्वाचन आयोग क्या होता है, एक शब्द दे दे बस कि निर्वाचन आयोग, तो 10 शब्द उसमें आपको लिखना रहेगा। वैसे ही अगर 50 शब्द में पूछना चाहे तो पूछ लेगा निर्वाचन आयोग के कार्य क्या होते हैं। ठीक है, या फिर आपसे पूछ लें इसकी शक्तियां क्या होती है, या फिर पूछ लें इसकी संरचना को समझाइए, या फिर पूछ लें कि एक जो निर्वाचन आयुक्त होता है उसे हटाने की प्रक्रिया बताइए, है ना। इस प्रकार से अलग-अलग क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अगर 200 शब्दों में पूछना चाहे तो निर्वाचन आयोग के जो प्रमुख चुनौतियां हैं उसके समक्ष, वो भी आपसे पूछी जा सकती है। साथ ही यदि बड़ा क्वेश्चन बना के पूछना चाहे तो तीनों को मिक्स करके पूछ लेगा, निर्वाचन आयोग क्या होता है, इसके कार्य तथा शक्तियों का उल्लेख कीजिए, इसकी संरचना तथा इसके कार्य लिखिए। इस प्रकार से प्रश्न बन सकता है। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि निर्वाचन आयोग होता क्या है। इसको जानने से पहले हमें यह जान लेना चाहिए कि भारत के स-, भारत में दो प्रकार की संस्थाएं होती है। एक होती है संवैधानिक संस्था और एक होती है गैर संवैधानिक संस्था। ठीक है, देखिए, संवैधानिक संस्था नाम से ही बिल्कुल स्पष्ट होता है कि ऐसी संस्थाएं जिसका उल्लेख भारत के संविधान में किया गया है उसे हम क्या कहेंगे, संवैधानिक संस्था। और ऐसी संस्था जिसका उल्लेख भारत के संविधान में नहीं किया गया, भारत के संविधान में जिसका उल्लेख नहीं किया गया वो कौन सी हो जाएगी? वो हो जाएगी गैर संवैधानिक संस्था। ठीक है, अब हम देखें कि जो निर्वाचन आयोग है, निर्वाचन आयोग संवैधानिक है या फिर गैर संवैधानिक है? तो देखिए, भारत के संविधान का जब निर्माण हुआ था, है ना, भारत के संविधान का जब निर्माण हुआ था उस समय भारतीय संविधान में इसका उल्लेख कर दिया गया था। और देखिए, जो निर्वाचन आयोग की स्थापना कर दी गई थी वो तो भारत के संविधान को लागू होने के एक दिन पहले ही, मतलब 25 जनवरी 1950 को ही उसकी स्थापना कर दी गई थी, पता है। अब देखिए, आप सोच रहे होंगे कि 25 जनवरी 1950 को इसकी स्थापना कर दी गई, जबकि हमारा संविधान तो 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ। तो देखिए, कुछ आर्टिकल जो थे उनको 26 जनवरी से पहले ही लागू कर दिया गया था, तो उसमें से एक यह भी शामिल था, है ना। अब देखिए, समझ लेते हैं कि निर्वाचन आयोग होता क्या है। तो सबसे पहले हम देखें कि इस निर्वाचन आयोग का उल्लेख भारत के संविधान के जो भाग नंबर 15 में आर्टिकल 324 में किया गया है इसका उल्लेख। ऐसे तो निर्वाचन आयोग को हम देखेंगे तो 324 से लगाकर 329 तक हम इसका उल्लेख देखते हैं। हम सभी आर्टिकल एक एक करके देखेंगे, ठीक है। सबसे पहले जानते हैं कि निर्वाचन आयोग होता क्या है। तो देखिए, निर्वाचन आयोग क्या है? निर्वाचन आयोग एक स्थायी और स्वतंत्र निकाय है, मतलब किसी के ऊपर डिपेंड नहीं करता। ये क्या है? यह एक स्थायी और स्वतंत्र निकाय है, ठीक है। अगर आपसे पूछ लिया जाए दस शब्दों में अगर आप लिखना चाहें तो अपने हिसाब से लिखेंगे, तो उसमें ऐसे वर्ड आप जोड़ेंगे बिल्कुल कि यह एक स्थायी और स्वतंत्र निकाय है जिसका गठन काय के लिए किया गया है, तो हमारे भारत के संविधान के द्वारा किया गया और क्यों किया गया है, तो स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव हो। क्या हो? भारत में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव हो, इसी के उद्देश्य से भारतीय संविधान में इसका उल्लेख किया गया है और इस निर्वाचन आयोग का गठन किया गया है, ठीक है। अब देखें कि जो अनुच्छेद 324 है उसमें स्पष्ट रूप से कह दिया गया है कि जो सांसद लोग होते हैं, मतलब संसद के जो सदस्य होते हैं वो, साथ ही हम देखें तो राज्य के विधानमंडल के सदस्य, और देखें तो राष्ट्रपति इसी में शामिल है, उपराष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, इन सभी के निर्वाचन का संचालन करना, निर्देशन करना और चुनाव कराने की सारी की सारी जिम्मेदारी किसकी होती है? निर्वाचन आयोग की ही होती है। एक खास बात यहाँ पर आप ध्यान रखें कि ये जो निर्वाचन आयोग है ना, निर्वाचन आयोग देखिए राज्य के लिए भी कार्य कर रहा है, मतलब राज्य की विधानमंडल के अगर चुनाव हो रहे हैं तो उसके लिए भी कार्य कर रहा है, साथ ही साथ संसद के सदस्यों का चुनाव हो रहा है उसमें भी कार्य कर रहा है, मतलब केंद्र के लिए भी कार्य कर रहा है। तो देखिए ये क्या हो गया, एक अखिल भारतीय संस्थान हो गया। क्या हो गया, एक अखिल भारतीय संस्थान हो गया जो कि दोनों के लिए कार्य कर रहा है। तो आप अब हम जान लेते हैं कि इसकी संरचना कैसे हुई, ठीक है। क्या जान लेते हैं इसकी संरचना। तो संरचना को जानने के लिए हमें पता होना चाहिए कि इसमें कौन लोग होंगे, ठीक है, क्या काम करेंगे, किसको कैसा पद मिलेगा, वो सब। तो इसी के साथ हम देखेंगे कि सबसे पहले इसमें होगा एक जो होगा व्यक्ति, वो होगा मुख्य निर्वाचन आयुक्त होगा, मुख्य निर्वाचन आयुक्त, और उसके साथ दो अन्य निर्वाचन आयुक्त भी शामिल होंगे, ठीक है। फिर दूसरी बात इसमें देखें कि जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त और अन्य निर्वाचन आयुक्त है, इनकी नियुक्ति कौन करेगा? तो इनकी नियुक्ति कौन करेगा? वो करेंगे हमारे राष्ट्रपति जी। कौन करेगा? हमारे राष्ट्रपति महोदय करेंगे उनकी नियुक्ति। फिर तीसरी बात देखें कि यह जो आयोग होगा उस आयोग का अध्यक्ष कौन होगा, ठीक है, इस आयोग का अध्यक्ष कौन होगा? तो जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त होगा, जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त होगा वही होगा क्या इस आयोग का अध्यक्ष। मतलब कि जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त के पद पर नियुक्त किया जाएगा जो व्यक्ति, वही इसकी अध्यक्षता करेगा, ठीक है। और देखें तो उसी के दौर में हमें पता होना चाहिए कि इनका कार्यकाल कितना होता है। संरचना में ही हमें ये सारी बातें पता होनी चाहिए, कार्यकाल कितना होगा। तो देखिए जो इसका मुख्य निर्वाचन आयुक्त होगा ना, उसका कार्यकाल होगा छह वर्ष, या फिर 65 ईयर, है ना। मतलब क्या होगा इसका कि अगर वह व्यक्ति छः वर्ष अपना कार्यकाल या तो पहले पूरा कर ले या फिर अपने पैंसठ वर्ष की आयु पहले पूरी कर ले। देखिए, जैसे कोई पचास वर्ष का है व्यक्ति और वह मुख्य निर्वाचन आयुक्त बन गया, तो वह तो छः वर्ष में उसे अपने पद से इस्तीफा देना है, ठीक है, उसका पद समाप्त होगा। और लेकिन यदि कोई व्यक्ति 62 ईयर्स मतलब बासठ वर्ष की आयु का है और वह बनता है क्या मुख्य निर्वाचन आयुक्त, तो क्या वह छः वर्ष तक कार्य कर पाएगा? बिल्कुल नहीं कर पाएगा। क्यों? क्योंकि उसकी आयु तो तीन साल में ही पैंसठ साल हो जाएगी ना, ठीक है। वहीं अगर हम अन्य निर्वाचन आयुक्त की बात करें तो अन्य निर्वाचन आयुक्त का भी टाइम पीरियड ऐसा होता है, छः वर्ष तो होता ही होता है, लेकिन यहाँ पर जो एज होती है रिटायरमेंट की वो होती है बासठ, बासठ वर्ष होती है, है ना। ये दो बातें ध्यान रखनी है हमको। कार्यकाल के बाद यदि हम और देखें तो देखें हम कि इनको वेतन है ना, तो इनका जो वेतन भत्ता होगा वो होगा जो हमारे सुप्रीम कोर्ट होती है ना, सुप्रीम कोर्ट के जो न्यायाधीश होते हैं, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के बराबर बराबर इनको वेतन मिलेगा। साथ ही साथ यदि हम बात करें कि इन लोगों में यदि विवाद की स्थिति बनती है, देखिए अब तीन निर्वाचन आयुक्त तो हो गए हैं, तो फिर ये अपना फैसला कैसे लेंगे अगर विवादास्पद स्थिति बनती है तो। तो देखिए अगर विवादास्पद स्थिति बनती है तो फिर इनका जो निर्णय लिया जाएगा वह लिया जाएगा बहुमत के आधार पर। कैसे लिया जाएगा? बहुमत के आधार पर लिया जाएगा। ठीक है भाई, देखिए ये हो गया इसका बहुमत के आधार पर निर्णय। अब एक बात और आती है कि क्या यह निर्वाचन आयोग स्टार्टिंग से बहुसदस्यीय है? तो नहीं, ऐसा नहीं है। जब प्रारंभ में यह बना था, इसकी स्थापना हुई थी 25 जनवरी 1950 को, ये डेट अच्छी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, 25 जनवरी 1950 को जब इसकी स्थापना हुई थी तब यह सिर्फ एक सदस्य था, ठीक है, एक सदस्य था। उस समय बस इसमें एक ही मुख्य निर्वाचन आयुक्त हुआ करता था। लेकिन हुआ क्या कि जब भारत में एक बदलाव किया गया भारतीय संविधान में, जिसका आर्टिकल है क्या 326, उस भारतीय संविधान के आर्टिकल नंबर 326 में एक बदलाव किया गया। वह वर्ष था वर्ष उन्नीस सौ इसमें इकसठवां संविधान संशोधन किया गया, सिक्सटी वन नंबर का अमेंडमेंट किया गया और उसमें क्या कर दिया गया कि वयस्क मताधिकार की जो आयु 21 वर्ष हुआ करती थी, उस 21 वर्ष को कम करके क्या कर दिया गया, 18 वर्ष कर दिया गया। ठीक है भाई, अब कम एज कर दी गई। तो राष्ट्रपति महोदय ने सोचा, क्या सोचा कि जो निर्वाचन आयोग है, है ना, उसके कार्य के भार को थोड़ा कम किया जाए, मतलब आ, उसको कुछ हेल्प मिल जाए, ऐसा सोचा। और उन्होंने क्या करा कि इस आयोग को अब कर दिया तीन सदस्यीय। क्या कर दिया, तीन सदस्यीय कर दिया। ठीक है, तो हमें पता होना चाहिए कि 16 अक्टूबर की वो डेट उन्नीस सौ नवासी का वर्ष, और यहाँ से हो गया हमारा निर्वाचन आयोग क्या, बहुसदस्यीय, मतलब यहाँ पर तीन निर्वाचन आयुक्त होने लगे। किंतु यह जो टाइम पीरियड चला है यह 1990 तक ही चल पाया और वापस से इसे कर दिया गया क्या, एक सदस्यीय। किंतु जब उन्नीस सौ तिरानवे का टाइम आया, गोस्वामी समिति ने अपनी सिफारिश रखी और उसने वापस से कहा कि हमें जो निर्वाचन आयोग है इसे त्रिसदस्यीय, मतलब तीन सदस्यीय ही रखना चाहिए। तो गोस्वामी समिति की सिफारिश पर इसे वापस से तीन सदस्यीय बना दिया गया। तो अब हम देख लेते हैं कि निर्वाचन आयुक्त और जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त है और अन्य निर्वाचन आयुक्त है, इनको हटाया कैसे जाए अपने पद से, हटाने की प्रक्रिया क्या होगी। ठीक है, अब देखिए नॉर्मल तरीके से तो कोई बोल नहीं देगा इनको कि भाई तुम हट जाओ, या फिर अगर ऐसा होता कि ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत कार्य करते तो फिर निश्चित रूप से इनकी शक्ति में थोड़ा फर्क पड़ता, कहीं ना कहीं यह दबाव में कार्य करते, है ना, और इतना अनुशासन बनाने में ये सक्षम हो नहीं पाते। ठीक है, इसलिए प्रावधान किया गया कि इनको हटाने के लिए क्या किया जाए। तो सबसे पहली बात यह है कि इन्हें तभी हटाया जाएगा, सिर्फ और सिर्फ तभी हटाया जाएगा जब ये कोई दुर्व्यवहार करेंगे। क्या करेंगे, कोई दुर्व्यवहार करेंगे या फिर संविधान का उल्लंघन करेंगे। संविधान का अगर इन्होंने उल्लंघन किया तो भी इन्हें हटाया जा सकता है, या फिर साबित कदाचार।
इन मुद्दों पर इन्हें हटाया जा सकता। और कैसे हटाया जा सकता है? तो जिस प्रकार से सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को, किसे? सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को हटाया जाता है, उसी प्रक्रिया के द्वारा इसे हटाया जाएगा। तो कैसे? तो यहाँ पर विशेष बहुमत से, कैसे? साधारण बहुमत नहीं, विशेष बहुमत से प्रस्ताव पारित कर संसद के द्वारा इसे हटाया जाएगा। कैसे हटाया जाएगा? विशेष बहुमत पारित होने के पश्चात संसद इसे हटा सकती है। ऐसे नॉर्मली इसे कोई नहीं हटा सकता है, ठीक है। फिर अब देखते हैं कि यह कार्य क्या करेगा। तो इसके कार्यों को भी हम जान लेते हैं कि निर्वाचन आयोग क्या कार्य करता है, ठीक है। कार्य इसके, तो सबसे पहला कार्य क्या रहता है निर्वाचन आयोग का कि निर्वाचन जो हो रहा है उस निर्वाचन की तिथि निर्धारित करेगा निर्वाचन आयोग, ठीक है। फिर दूसरी बात हम देखें कि चुनाव की जो प्रक्रिया होती है, जो चुनाव प्रक्रिया हो रही है उस प्रक्रिया का निरीक्षण, नियंत्रण और संचालन करता है। कौन करेगा ये कार्य? तो ये कार्य भी करेगा निर्वाचन आयोग ही करेगा। फिर तीसरा कार्य क्या रहेगा? तो देखिए, हम जानते हैं कि चुनाव करवाने के लिए इन्हें क्या करना पड़ता है, इन्हें सबसे पहले निर्वाचन नामावली तैयार करनी पड़ेगी। तो वो निर्वाचन नामावली कौन तैयार करेगा? निर्वाचन आयोग ही करेगा निश्चित रूप से, निर्वाचन नामावली तैयार करेगा। फिर मतदाता के लिए जो मतदाता रहते हैं उन मतदाता के लिए क्या करना पड़ेगा? पहचान पत्र, आईडी बनानी पड़ेगी ना, तो वो कार्य कौन करेगा? इसी का रहेगा। और क्या कार्य रहेंगे? तो मतगणना करवाना, ठीक है, क्या करवाएंगे? मतगणना। मतगणना के लिए आपको मतगणना केंद्र डिसाइड करना पड़ेंगे कि कहाँ होंगे ये सब। तो इस प्रकार के तमाम कार्य किसके रहेंगे? वो रहेंगे निर्वाचन आयोग के। फिर और भी इसमें कार्य आते हैं क्या, कि जो राजनीतिक दल होते हैं, है ना, जो राजनीतिक दल होते हैं उन राजनीतिक दलों को मान्यता कौन देगा? तो उनको मान्यता भी देगा कौन? निर्वाचन आयोग ही देगा। फिर बहुत सारे चुनाव चिन्ह दिए जाते हैं, तो वो भी कौन प्रदान करता है? निर्वाचन आयोग ही प्रदान करता है, चुनाव चिन्ह प्रदान करेगा। फिर एक सबसे बड़ी बात हम सभी सुनते हैं आचार संहिता के बारे में, तो उस आचार संहिता को लागू करेगा और उसका पालन करवाएगा कौन? निर्वाचन आयोग ही उसी का पालन करवाएगा, ताकि लोगों में क्या रहे, अनुशासन बना रहे। राजनीतिक जो पार्टियां हैं वह अपना वर्चस्व बढ़ाने के लिए कोई अन्य कृत्य ना करे, ताकि लोग भ्रमित ना हो। ठीक है, इसलिए आचार संहिता का पालन करवाएंगे। कौन करवाएंगे? तो निर्वाचन आयोग ही करवाएगा। और क्या कार्य करेगा? तो और देखें, देखिए अगर मान लो कि चुनाव में या फिर किसी प्रकार की चुनाव में धांधली हो गई है, या फिर अब देखना है कि किसी अधिकारी को नियुक्त करना पड़ेगा कि इसकी जांच हो, तो उन अधिकारियों की नियुक्ति भी यही करेगा। कि नियुक्ति कौन करेगा? निर्वाचन आयोग। काई के लिए? जांच हेतु। फिर और क्या होगा? अब देखिए, अब अगर कहीं पे कोई सा राज्य है, वहां पर मान लो कि राष्ट्रपति शासन लगा हुआ है, तो इस राष्ट्रपति शासन के बाद आपको उपचुनाव करवाने हैं, तो इस उपचुनाव की जो सलाह देगा, इस उपचुनाव की जो सलाह देगा वो भी कौन देगा? निर्वाचन आयोग ही देगा। ठीक है क्या? तो अब देख लेते हैं हम कि निर्वाचन आयोग की क्या महत्व है। ठीक है, क्या देखते हैं निर्वाचन आयोग के महत्व को। सबसे पहली बात देखिए, भारत में आम चुनाव हम देखें तो उन्नीस सौ बावन से हो रहे हैं। कब से हो रहे हैं? उन्नीस सौ बावन से भारत में आम चुनाव हो रहे हैं। तो उन्नीस सौ बावन से ही यह सभी चुनाव का संचालन कर रहा है। ठीक है, उन्नीस सौ बावन से चुनाव का संचालन कर रहा है। फिर देखें तो जितने भी राजनीतिक दल हैं उन सभी राजनीतिक दलों को अनुशासित बनाए रखता है। क्या करता है? राजनीतिक जो दल हैं उन राजनीतिक दलों को अनुशासित बनाए रखता है। और क्या करता है? भारत में जो चुनाव होते हैं उन चुनाव में निष्पक्षता, स्वतंत्रता और समानता का भाव बनाए रखता है। क्या करता है? चुनाव में निष्पक्षता, स्वतंत्रता और समानता का अभाव रखता है। ऐसा नहीं साबित होने देता है कि भाई चुनाव किसी एक सत्ता के पक्ष में हो रहा है या फिर किसी प्रकार का इसमें किसी प्रकार की धांधली हो रही है, ऐसी चीज़ें यहाँ नहीं होने देता है। फिर और क्या करता है, देखिए जो चुनाव होता है ना, उस चुनाव की जो प्रक्रिया होती है, उस चुनावी प्रक्रिया में हम सभी जानते हैं कि ऐसे वैसे नॉर्मल किसी इंसान की एक योग्य योग्य नागरिक जो होते हैं उनकी आवश्यकता होती है। तो उस प्रक्रिया में जो चुनाव की प्रक्रिया रहती है, उस चुनावी प्रक्रिया में योग्य नागरिकों की भागीदारी सुनिश्चित करता है। तमाम प्रकार के कार्य करता है। और क्या करता है, तो देखिए चुनाव हो रहा है, इस चुनाव की प्रणाली में विश्वास को बढ़ाता, चुनावी प्रणाली है ना, इसको विश्वास के लायक बनाता है और इसे मजबूती प्रदान करता है। चुनाव प्रणाली को विश्वास बढ़ाता है और क्या करता है, इसको मजबूती प्रदान करता है। इतने अच्छे अच्छे कार्य करता है चुनाव आयोग, ठीक है। फिर भी बेचारे के सामने कुछ चुनौतियाँ हैं जिन्हें हमें जानना चाहिए। तो क्या चुनौतियाँ हैं चुनाव आयोग के सामने, वो भी हमें जान लेना चाहिए। अब देखो, निर्वाचन आयोग के समक्ष चुनौतियाँ, इन चुनौतियों को भी हमें जानना चाहिए। सबसे पहली बात हम करें तो देखो, राजनीति में बहुत सारी हिंसा होती है और अपराध भी होते हैं। उससे क्या होता है, काला धन बढ़ता जाता है। देखते हैं ना हम भारत में काला धन निरंतर बढ़ता चला जा रहा है। तो राजनीति में हिंसा हो रही है, क्या हो रही है, हिंसा, और बहुत सारे अपराध भी हो रहे हैं। और क्या हो रहा है इनसे, काला धन निरंतर बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, जो कि हमारे लिए एक प्रमुख चुनौती है, सभी के लिए एक चुनौती है, ठीक है, काला धन। फिर देखें तो देखो सत्ता जो है उस सत्ता का दुरुपयोग भी होता है। बहुत सारे जो राजनेता रहते हैं वो अपना अपना जो पद है उस पद का दुरुपयोग करते हैं और क्या कर लेते हैं पता, चुनाव होने के पहले ही, चुनाव स्टार्ट होने के पहले ही ऐसे अधिकारी जो उनको लगता है कि नहीं ये अपने सपोर्ट में नहीं रहेंगे, ये अपना फेवर नहीं करेंगे, तो उन अधिकारियों का पहले से क्या करवा देते हैं, स्थानांतरण करवा देते हैं। तो ये क्या कर रहे हैं, सत्ता का दुरुपयोग कर रहे हैं। और क्या कर रहे हैं ये, चुनाव के पहले ही, कब, चुनाव के पहले अधिकारियों का क्या करवा देते हैं, स्थानांतरण करवा देते हैं। और देखें हम कि और क्या चुनौती है इनके सामने, तो देखो बहुत सारे राजनेता हैं, उनको क्या है, डबल से चुनाव भी लड़ना है, तो वो क्या करते हैं कि चुनाव प्रचार प्रसार में भी सरकारी वाहनों का यूज़ कर लेंगे, सरकारी भवनों का यूज़ कर लेंगे और आचार संहिता का उल्लंघन भी कर देंगे भाई, है ना। यह हमारे चुनाव आयोग के सामने सबसे बड़ी चुनौती है आज है। क्या कर रहे हैं, सरकारी वाहनों का, भवनों का दुरुपयोग कर रहे हैं और क्या कर रहे हैं, आचार संहिता का उल्लंघन कर रहे हैं। और क्या कर रहे हैं, देखो सबसे बड़ी बात तो अब आती है, क्या ईवीएम मशीन को ही गलत बता रहे हैं बहुत सारे लोग, लेकिन रियलिटी में कभी-कभी ऐसा हो भी सकता है। क्या हो जाता है, ईवीएम मशीन को खराब या बोल देते हैं कि हैक हो रही है, इसके कारण हम चुनाव हार रहे हैं, तो हो सकती है ईवीएम मशीन हैक भी हो सकती है, खराब भी हो सकती है। तो ये एक चुनौती है चुनाव आयोग के सामने, ठीक है। और क्या हो रहा है, तो जो राजनीतिक दल है, जो राजनीतिक दल हैं उन्हें मतलब विनियमित नहीं कर पाते, बहुत सारे मानते नहीं है भाई। तो वो क्या होता है कि विनियमित करने के लिए कुछ शक्ति अभी उसका भी अभाव है, मतलब प्रॉपर तरीके से राजनीतिक दलों को अभी विनियमित नहीं कर पा रहे हैं। तो राजनीतिक दलों को विनियमित करने हेतु शक्ति का अभाव है अभी। तो देखो, इतनी सारी चुनौतियां अभी हमें चुनाव आयोग के समक्ष देखने को मिल रही है। इन चुनौतियों को भी धीरे-धीरे आगे प्रयास किया जाएगा और इन्हें, इनसे भी लड़ा जाएगा, इन्हें भी समाप्त किया जाएगा। ठीक है, तो अब देख ली जाए कि क्या इसकी स्वतंत्रताएं होती हैं और क्या इसकी सीमाएं होती हैं। निर्वाचन आयोग की स्वतंत्रता कैसे स्वतंत्र रूप से कार्य करता है, ये हमें जानना है। ठीक है, अब देखो, कोई भी निकाय स्वतंत्र रूप से कार्य कैसे करेगा? जब उसे कुछ छूट मिलेगी। ठीक है, जैसे व्यक्ति को भी, किसी भी इंसान को मौलिक अधिकार प्राप्त है तो वो अपने कार्यों को स्वतंत्रता से करते हैं। अगर उनका उल्लंघन होता है तो वो सुप्रीम कोर्ट तक में चले जा सकते हैं। ऐसे ही निर्वाचन आयोग को भी स्वतंत्र रूप से कार्य करने के लिए कुछ छूट मिलनी चाहिए। कैसे? देखो, पहली बात यदि हम करें कि एक निर्वाचन आयुक्त है, कोई मुख्य निर्वाचन आयुक्त है, अगर उसको निष्पक्ष और स्वतंत्र रूप से काम करना है तो उसे किसी प्रकार का भय नहीं होना चाहिए कि मुझे हटा दिया जाएगा ऐसा करके। ठीक है, तो उसके लिए क्या होता है कि वो जो निर्वाचन आयोग है, आयुक्त है, उसको एक निर्धारित पदावधि, मतलब उसका टाइम पीरियड निश्चित कर दिया गया है कि आप इतने समय तक कार्य कर सकते हैं। मतलब क्या हुआ कि निर्धारित पदावधि में कार्य करने की सुरक्षा है उसे। ठीक है, अब करेगा ही सही। फिर दूसरी बात, आसानी से उसे हटाया नहीं जा सकता, डर नहीं है उसे किसी बात का। हटाने के लिए क्या करेगा, उसके हटाने के लिए सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को जिस प्रक्रिया से हटाया जाता है वह प्रक्रिया ऐसे अपनाई जाती है हटाने के लिए, तो क्यों डरेगा भाई ये। ठीक है, फिर तीसरी बात, ऐसा कोई है नहीं कि राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत कार्य कर रहा है तो उसे सोचना पड़ेगा कि नहीं यार मैं सत्ता के पक्ष में निर्णय दूं या फिर राष्ट्रपति जी के पक्ष में निर्णय दूं, ऐसा। तो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत बिल्कुल कार्य नहीं करता है यह। ठीक है, फिर बात आती है कि और कैसे स्वतंत्रता प्राप्त है। तो देखो, एक बार यह नियुक्त हो गया, उसके बाद इसका जो वेतन इसको मिल रहा है उसमें कमी नहीं करेंगे, मतलब कोई भी अलाभकारी परिवर्तन परिवर्तन नहीं किया जाएगा। अच्छी बात है। फिर और बात आती है कि देखिए, जो अन्य निर्वाचन आयुक्त हैं मुख्य निर्वाचन आयुक्त के साथ, उनको भी किसी प्रकार का भय नहीं रहता है किसी अन्य से। जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त के साथ अन्य निर्वाचन आयुक्त हैं, उन अन्य निर्वाचन आयुक्तों को यदि हटाना है तो राष्ट्र मतलब सलाह किसकी ली जाएगी? मुख्य निर्वाचन आयुक्त की सलाह जरूर ली जाएगी। किसकी सलाह ली जाएगी? मुख्य निर्वाचन आयुक्त की सलाह जरूर ली जाएगी। तो ऐसी तमाम स्वतंत्रता इसे प्राप्त है जिससे कि यह अपना कार्य व्यवस्थित रूप से कर सके। बस इसकी सीमा में यदि हम देखें तो इसे संविधान के विरुद्ध कार्य करने का अधिकार नहीं, मतलब जैसा विधि में लिखा हुआ है विधि के अनुरूप ही इसे बिल्कुल कार्य करना पड़ेगा। और दूसरी बात यह है कि इसके जो कार्य या फिर निर्णय होते हैं, है ना, उसकी न्यायिक समीक्षा की जा सकती है, समीक्षा की जा सकती है। ठीक है, न्यायिक समीक्षा क्या हो सकती है? की जा सकती है उसकी। तो क्या होती है न्यायिक समीक्षा? ठीक है, क्या होती है न्यायिक समीक्षा? कैसे होगी न्यायिक समीक्षा? अब देखिए, मान लो कि निर्वाचन आयोग ने कोई निर्णय लिया, अब उसके निर्णय से आप सहमत नहीं है, तो क्या उसे कोर्ट में आप चुनौती दे सकते हैं? तो हाँ, कोर्ट में उसे हम दे सकते हैं चुनौती, परंतु कैसे? आपको सबसे पहले एक उचित याचिका लगानी पड़ेगी और इस याचिका के माध्यम से ही आप सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में इसे चुनौती दे सकते हैं इसके कार्यों को। ठीक है, मतलब हम निर्वाचन आयोग के कार्यों या उसके निर्णय की, जो निर्णय लेता है उसकी न्यायिक समीक्षा करवा सकते हैं। लेकिन अगर बात आती है कि कोई परिणाम घोषित कर दिया, मान लो कि निर्वाचन आयोग ने कोई परिणाम घोषित कर दिया, ठीक है, घोषित कर दिया, लेकिन और परिणाम घोषित करने के बाद अगर वो खुद ही चाहता है कि क्या मैं इसकी न्यायिक समीक्षा कर लूं, तो नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। न्यायिक समीक्षा वो खुद नहीं करवा सकता। अगर कोई अन्य लोग या फिर कोई संस्था या फिर अगर याचिका लगाएंगे तो ही क्या होगी, उसकी न्यायिक समीक्षा होगी। ऐसे नॉर्मली खुद अगर चाहे कि मैं इसकी न्यायिक समीक्षा करवा लूं तो नहीं, ऐसा नहीं हो सकता।
अब अगर न्यायिक समीक्षा होगी या फिर उसका पुनः निरीक्षण होगा तो कैसे होगा? सिर्फ और सिर्फ एक ही शर्त पे होगा। कैसे? कि सुप्रीम कोर्ट में या फिर हाई कोर्ट में याचिका दायर करने पर ही होगा। और इस बात का भी ध्यान रखिए कि यदि राष्ट्रपति या फिर उपराष्ट्रपति इन दोनों के निर्वाचन से संबंधित अगर कोई याचिका लगानी है तो वह याचिका सिर्फ और सिर्फ कहां लगा सकते हैं? सुप्रीम कोर्ट में। कहां लगा सकते हैं? सिर्फ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट में ही लगाई जा सकती है वह याचिका। ओके, और एक बात ये भी ध्यान रखिए कि मान लीजिए निर्वाचन की प्रक्रिया स्टार्ट हो गई है, जो वास्तविक प्रक्रिया रहती है निर्वाचन की वो स्टार्ट हो जाती है, तो फिर न्यायालय मतदान का जो संचालन होता है उसमें कोई इंटरफेयर नहीं कर सकता। ठीक है, न्यायालय मतदान के संचालन में कोई इंटरफेयर नहीं कर सकता, वो सिर्फ और सिर्फ कौन करेगा? वो चुनाव आयोग ही करेगा। ठीक है, तो आपको समझ में आ गई न्यायिक समीक्षा भी। एक छोटी सी बात है, एक निर्वाचन आयोग के अंतर्गत ही हम इसे जान लेते हैं कि एक होता है क्या, मतदाता शिक्षा। क्या होता है? मतदाता शिक्षा। देखिए सीधी सी बात है, मतदाता शिक्षा से मतलब ये है कि जो लोग हैं उन्हें शिक्षित करना, जो वोट देते हैं, मत देने वाले लोगों को। तो हम सब जानते हैं कि एक लोकतांत्रिक देश और इस निर्वाचन की प्रक्रिया को संपन्न करने के लिए मतदाता का शिक्षित होना क्या है, आवश्यक है। मतदाता का शिक्षित होना आवश्यक है और शिक्षित जो मतदाता होंगे वो ही मतदान में अत्यधिक सहायता करेंगे। ठीक है, जो कि हमारे लिए और हमारे देश के लिए बहुत ही आवश्यक है। इसी की पहल को ध्यान में रखते हुए वर्ष 2009 से, कब से? वर्ष 2009 से मतदाता शिक्षा और निर्वाचन सहभागिता को औपचारिक रूप प्रदान किया गया है। ठीक है, क्या किया गया? 2009 से मतदाता शिक्षा और निर्वाचन सहभागिता सहभागिता को क्या किया गया है? औपचारिक रूप प्रदान किया गया है। ठीक, देखिए यदि कभी इस प्रकार का क्वेश्चन बनता है कि 50 शब्द में लिख लीजिए आप, निर्वाचन आयोग की नई पहल को समझाइए। क्या समझाइए? निर्वाचन आयोग की कुछ नई पहल लिखिए।
कि अब क्या कर रहा है निर्वाचन आयोग। तो तमाम प्रकार की नई पहल कर रहा है और क्यों कर रहा है कि राजनीतिक, जो राजनीतिक अपराध बढ़ रहे हैं उन राजनीतिक अपराधों को कम करने का प्रयास कर रहा है। मतलब राजनीतिक अपराधीकरण पर रोक लगाना। फिर अब डिजिटल इंडिया बन चुका है, तो डिजिटल इंडिया में क्या कर रहे हैं ये लोग कि जो निर्वाचन नामावलियां हैं उन निर्वाचन नामावलियों का कंप्यूटरीकरण कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? निर्वाचन नामावलियों का कंप्यूटरीकरण कर रहे हैं। और देख लेते हैं कि जो निर्वाचक लोग रहते हैं उन निर्वाचक लोगों को अब एक आईडी मतलब पहचान पत्र उपलब्ध कराने लगे हैं। निर्वाचकों को पहचान पत्र उपलब्ध कराने लगे हैं। और देखा जाए तो अब क्या हो रहा है, धीरे धीरे हम देख रहे हैं कि जो आचार संहिता लागू करता है निर्वाचन आयोग, उसका बहुत ही कठोरता से पालन करवाना स्टार्ट किया है। तो यह पॉइंट भी हम बना सकते हैं कि आचार संहिता का कठोरता से पालन करवाया जा रहा है। इन तमाम प्रकार की नई पहल को निर्वाचन आयोग द्वारा किया जा रहा है। ठीक है, तो यहाँ हम इतने क्वेश्चन बना पाएंगे और कुछ अन्य फैक्ट भी हमें देख लेना चाहिए कि प्रीलिम्स में क्या और अन्य फैक्ट बन सकते हैं। वैसे तो इसमें कवर हो गए हैं, लेकिन कुछ और एक बार और रिवाइज भी हो जाएगा और देख भी लेंगे हम। और जो कुछ आर्टिकल छूटे हुए हैं, जैसे कि हमने देखा था कि 324 से लगाकर 329 नंबर तक इसमें आर्टिकल दे रखा है, तो आर्टिकल भी सीधा-सीधा पूछा जा सकता है। जैसा कि इस बार पूछ लिया था कि जो केग है उसके कर्तव्य पूछ लिया था, मोस्टली 148 लगा के आ गए थे। ऐसे हमें अगर हम पढ़ लेंगे इनको तो हमें ध्यान रहेगा कि कौन से आर्टिकल में क्या कहा गया है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं 324 से लगाकर 329 नंबर के आर्टिकल तक देख लेते हैं कि सब अलग-अलग आर्टिकलों में क्या प्रावधान किया गया है। ठीक है, तो सबसे पहले यदि हम देखें जो आर्टिकल नंबर 324 है उसमें क्या कहा गया है कि जो निर्वाचन के अधीक्षण, निर्देशन और नियंत्रण का कार्य कौन करेगा? निर्वाचन आयोग करेगा। सीधी सी बात है, निर्देशन, नियंत्रण और संचालन, काई का? निर्वाचन का। कौन करेगा वो? निर्वाचन आयोग करेगा। फिर बात आती है आर्टिकल नंबर 325 की। तो इसमें क्या कहा गया है आर्टिकल नंबर 325 में? तो बहुत अच्छी बात आर्टिकल नंबर 325 में कही गई है। और क्या कहा है कि किसी भी धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग के आधार पर किसी व्यक्ति के निर्वाचन नामावली में सम्मिलित किए जाने के लिए वो अपात्र नहीं होगा। मतलब आप मूल वंश, जाति, धर्म आदि के आधार पर किसी व्यक्ति को ये नहीं बोल सकते कि वोट नहीं देगा। ठीक है, मूल वंश, जाति, धर्म आदि के आधार पर जो निर्वाचन नामावली में शामिल है व्यक्ति उसे अयोग्य नहीं लगा, अयोग्य नहीं ठहरा सकते आप। ठीक है, फिर आता है आर्टिकल नंबर 326। क्या बोलता है आर्टिकल नंबर 326? तो आर्टिकल नंबर 326 कहता है कि लोकसभा हो चाहे राज्य का विधानमंडल हो, उनमें अगर आपको वोट देना है, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, वयस्क मताधिकार के आधार पर ही वोट दे पाएंगे। मतलब आर्टिकल नंबर 326 देता है वयस्क मताधिकार की बात करता है। ठीक है, 324 समझ में आ गया, क्या बोल रहा है 324 कि चुनाव का संचालन, निर्देशन और जो नियंत्रण वगैरह करेगा कौन करेगा, वो करेगा निर्वाचन आयोग। फिर 325 बोल रहा है कि आप मूल वंश, जाति, धर्म इनके आधार पर किसी भी व्यक्ति को चुनाव मतलब मत देने के लिए अयोग्य नहीं ठहरा सकते, चुनाव लड़ने के लिए भी। और 326 बता रहा है कि आपको वयस्क मताधिकार के बारे में किस प्रकार से 18 वर्ष की एज होने के बाद आप वोट दे सकते हैं, ये बात 326। फिर बात आती है आर्टिकल नंबर 327 की। आर्टिकल नंबर 327, तो इसे भी हम जान लेते हैं कि आर्टिकल नंबर 327 में क्या कहा है। आर्टिकल नंबर 327 बोल रहा है कि विधानमंडलों के लिए निर्वाचन करने के संबंध में जो शक्ति होगी वो किसके पास होगी, संसद के पास होगी, जो केंद्र का विधानमंडल है। ठीक है, किसके पास होगी शक्ति, केंद्र के विधानमंडल के लिए निर्वाचन करने के संबंध में संसद की शक्ति बता रही है।
वैसे ही 328 बोलता है राज्य के संबंध में, क्या कि राज्य के विधानमंडलों के लिए निर्वाचन कराने के संबंध में शक्ति किसकी होगी, तो वो होगी राज्य की, जो राज्य का विधानमंडल है उसकी, ठीक है। और जो आर्टिकल नंबर 329 है वो क्या बोलता है, वो बोलता है कि निर्वाचन जो है उस निर्वाचन के संबंध में न्यायालय कोई हस्तक्षेप नहीं करेगा, नहीं करेगा। मतलब निर्वाचन के संबंध में न्यायालय के हस्तक्षेप का वर्जन किया गया है, ठीक है। तो ये हमने 324 से 329 तक के देख लिए हैं आर्टिकल, जो कि हमारे लिए महत्वपूर्ण थे। एक 29 का भी था जिसे निरस्त कर दिया गया है, ठीक। कुछ अन्य फैक्ट और हम हम देखें तो अगर प्री में ऐसे सीधा सीधा प्रश्न बन सकता है कि इनकी नियुक्ति कौन करता है निर्वाचन आयुक्तों की, तो कौन करता है नियुक्ति, राष्ट्रपति करते हैं। फिर यदि क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि इसका प्रावधान किस आर्टिकल में है तो सीधा सीधा 324। फिर पूछ लिया जाए कि इनका वेतन, वेतन कैसा होता है, कि कितना वेतन मिलता है, तो आपको यह ध्यान रखना है कि जो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को मिलता है वही वेतन इनको भी मिलता है। फिर एक बहुत ही चर्चित प्रश्न है जो बार-बार पूछा जाता है कि जो एक गोस्वामी समिति बनाई गई थी वो गोस्वामी समिति किससे संबंधित है, तो वो आपको रखना है याद कि जो दिनेश गोस्वामी समिति बनाई गई थी वो बनाई गई थी निर्वाचन सुधार से संबंधित, ठीक है, निर्वाचन सुधार से संबंधित बनाई गई थी। और अगर पूछ लिया जाए कि आपको एक सबसे बेस्ट फैक्ट यूपीएससी में भी पूछ सकते हैं ऐसा कि अगर कोई व्यक्ति किसी संविधान का या फिर राष्ट्रध्वज का अपमान करता है या इसका दोषी सिद्ध हो जाता है तो वह कितने समय तक चुनाव नहीं लड़ सकता। तो आपको यह बात ध्यान रखनी है कि वह छः वर्ष तक चुनाव नहीं लड़ सकता। कितने टाइम तक? छः वर्ष तक वह चुनाव नहीं लड़ सकता। और एक बात तो मैंने आपको बता ही दी है कि जो पहले 21 वर्ष हुआ करती थी वयस्क मताधिकार की एज, और अब हो गई है कितनी, 18 वर्ष। तो कब से की गई वो? 1989 से। कौन से नंबर का अमेंडमेंट किया गया, तो ये भी ध्यान रखो, 61 नंबर का संविधान संशोधन यहाँ पर किया गया है। और एक और प्रश्न बन सकता है कि जो हम वोट देते हैं, क्या वोट देने का अधिकार हमें संवैधानिक अधिकार है? तो नहीं, यह हमें संवैधानिक अधिकार नहीं है। यह कौन सा अधिकार है हमें वोट देने का? तो यह वैधानिक अधिकार है। कैसा अधिकार है ये? वैधानिक अधिकार है। ठीक है, हाँ, वयस्क मताधिकार की चर्चा की गई है कहीं में आर्टिकल नंबर 326 में, वो भी आपको ध्यान रखना है। फिर, फिर बात आती है कि वर्तमान में हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। आपकी परीक्षा के अनुरूप आप इसे अपडेट करते रहे। जैसे वर्तमान में हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है, तो वह है सुनील अरोड़ा, और उनके साथ दो अन्य चुनाव आयुक्त भी हैं, तो उनका भी नाम आपको ध्यान होना चाहिए। एक का नाम है अशोक लवासा और एक का नाम है सुशील चंद्रा। फिर आपसे इस प्रकार का यदि फैक्ट पूछ लिया जाए कि सबसे पहले चुनाव आयुक्त कौन थे, तो वो भी आपको पता होना चाहिए, क्या? सुकुमार सेन। फिर यदि पूछ लिया जाए कि सबसे पहले, सबसे पहले जब 16 अक्टूबर 1989 को 3 सदस्यीय बनाया गया था इस आयोग को, तो उस समय कौन बने थे मुख्य निर्वाचन आयुक्त और साथ ही उनके अन्य निर्वाचन आयुक्त, तो आप उनके भी नाम याद रख लें, R V Shastri, R V S Shastri, और उनके साथ जो दो अन्य व्यक्ति थे वो थे एक एस एस धनोवा और एक और जो थे वो थे वी एस सहगल। साथ ही मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग में अब यह ट्रेंड भी धीरे-धीरे बढ़ता जा रहा है। वो क्या करते हैं कि इस प्रकार का प्रश्न पूछ लेते हैं कि निम्न में से कौन मुख्य निर्वाचन आयुक्त नहीं रहा, तो आपको ऐसे नाम की लिस्ट भी याद करनी चाहिए। ठीक है, तो अब आपको इसमें से क्वेश्चन तो हमने बनाए हैं और उनके आंसर भी हमने सॉल्व करने की कोशिश करी है। समझ में आ जाएगा अगर आप लिखने का प्रयास करेंगे तो आप निश्चित रूप से इन प्रश्नों के उत्तर लिख पाएंगे। और अगर आप कहीं ओटी मतलब जो ऑब्जेक्टिव टाइप्स क्वेश्चन आते हैं उनको लगाने का प्रयास करेंगे तो वह सॉल्व हो जाएंगे इससे।